आपका तीन दिन जूलोजी क्लास होता है उस पे भी आप उस दिन भी अगर आप जूलोजी के अलावा कुछ पढ़ोगे तो तुमसे बड़ा बेवकुख क्या है आप गंट जी रिवाइस करो एक एक धिड़ घंटा बॉंटी रिवाइस करो वह अछ़ए होता है पिर बॉत्ट्णी जी पढ़ना पढ़ेगा वेरी शिंपल अगर ऐसे आप नहीं करते हैं बाटनी डेज में सिर्फ बाटनी पड़ते हैं तो जुलोडी डेज में आपको से जुलोडी पड़ना पड़ना पड़ेगा वेरी सिंपल ओके बिकाज डिस नो आई ट्राइट टू कंविन्स आल पीपल पड़ोडिसा में लोग समझते नहीं कि जुलोडी जब पचास मार्क देता है तो उसमें उतना पढ़ाई भी है लोग क्या सोचते हैं कि केमेस्ट्री का इतना बड़ा भूख है तो वो उतना समय खाएगा अरे जुलोडी का भूख दिखता नहीं है क्योंकि एन सैटि में दिया नहीं है बट एन साइटि को समझाएंगे कैसे तो एंसाटि को समझाने के लिए जुलोडी का भूख चाहिए वो ठुट्रूमेंस देखते नहीं है na वो सिर्फ देखते अगी छोटा सा भूख है फै detecting सारू तो वो कोई नहीं समझता है, इसलिए you have to face the brunt, तो इसलिए I have told you always, you have to come prepared to class, अगर आप मेरे class में पहले से तैयारी करके नहीं आते हैं, समझने का कोई गैरेंटी नहीं है, तो अगर आप प्री रिडिंग नहीं लगाएंगे, अभी तो यह तो टैक्सोनमी है, यह तो सिंपल टपिक से, फिजोलोजी बाइक केमस्ट्री आएगा, वो तो पल्ले ही नहीं पड़ेगा, समझ रहे हो, बिकास विदाउट प्रीपरेशन यू थे नहीं रहे हो, तो आप प्रीविजो पहले से देखके आजाओगे तो बेटर होगा, चलिए, तो विल नाट वेस्ट अन्यमोर टाइम, तो अम लोग अपना चलेंगे आगे, तो बहुत काम है रे बाबा, चलिए, आप लोग NCRT को पूरा अच्छे से लाइन अप कर लीजिए, फर वार्ट, और योर अन्यमोर एक्जाम, आइठिक वो उत्मा डिफिकल्ट आपके लिए होगा नहीं, तो इसको अच्छे से देख लिजिए, ठीक है, तो वी हाव दन तिल इस पॉइंट, आप देख पॉइंट्स हो गया था हमारा, नर्वस सिस्टम, सेक्स अर यह सब, यह वालव नई हूए, तो जह तक हुआ ठाए, यह वाटरूट तक हुआ ठाए, यह यह ए depends हैं, यह मतलब क्या है, हम पानी निच्चे से खीच रहे हैं, प्रॉम तुप पीट तो इसलिए आपका ओट साइट से टीव फीट से लेडरल कनल Пड़ से रीडियल कनल से स्टोन के नल सद्कनल से मैडरप्रायट्ट मैडररप्रायट्स से अउट साइट जो सब्सक्रणिक करने रहा है क्या होगा वह चीज निचे के तरफ जाएगा और पकड़ेगा कोई चीज को, okay, अगर स्टार फिश को कुछ पकड़ना है वो पानी को सब करेगा, अगर स्टार फिश को उपर उठना है, लोको मोशन करना है तो वो उल्टा पानी चलाएगा, आउटसाइड, फिर मैटरेपराइड, फिर स्टोन केनाल फिर रिंग केनाल फिर रेडियल केनाल फिर लेटरल केनाल फिर ट्यूब फिर आउटसाइड अडिये फिर जमीन को पुश करेगा एंड स्टार विश ऊपर-उपर उठेगा पोई शाख चलिए तो आप हम लोग next videos में चलते हैं so इसमें हम लोग जो blood basically उसका जो blood है वो भी red in color है due to echinocrome pigment ठीक है तो echinocrome pigment के कारण उसका blood क्या है red है but achinocrome जो है वो आपका gas exchange करता है कि नहीं उसके बारे में थोड़ा अभी उतना जादा clear नहीं है okay so this is the concept now basically क्या है आपका जो in case of hemoglobin आपने hemoglobin देखा था है कि नहीं in case of आप जो क्या in case of arthropoda आपने देखा जेनरली पोई pigment नहीं होता है in case of ये जो hemocyanin उसमें copper होता है मलस्का में आपका hemocyanin होता है और वो आपका copper containing है blue blood है ठीक है तो जब वो oxygenate होता है blue होता है जब वो deoxygenate होगा वो colorless हो जाएगा ठीक है उसी तरह से आपका कुछ analytes में hemoerythrine होता है वो आपका oxygenate होने से violet होता है और deoxygenate होने से आपका colorless होता है तो similarly echino derms में आपका echino chrome pigment reported है बट उसका physiology कुछ है की नहीं वो उतना ज्यादा clear नहीं चलिए so this is the story अब हम लोग चले जाएंगे उसका excretion तो basically उसमें क्या है there is no definite excretory organ उसमें definite excretory organ नहीं है यह जो excretory organ नहीं है इसलिए क्या होता है tube feet ही and water vascular system ही मदद करेगा excretion ठीक है तो यह primitive feature है skeleton यह देखिए आ गया तो most a canoderms possess a well developed internal skeleton but actually old ncrt में external skeleton लिखा था okay तो अगर आप देखोगे old ncrt point यह मैंने change किया है तो यह जो endoskeleton है यह I have changed but ncrt लिखता था exoskeleton है कि नहीं चलिए तो इसलिए तो यह जो skeleton है यह internal है and mostly calcium carbonate से बना होता है to some extent magnesium carbonate भी होता है and other elements के traces मिल सकते हैं now यह जो mesodermal endoskeleton इसका origin क्या है embryonic mesoderm so this is an advanced feature क्यों बोलो क्योंकि other non-cordates में कौन सा होता है ectoderm तो ectodermal skeleton होता है क्यों उनका exoskeleton होता है समझ मैं यह so they have exoskeleton so that is why what we will see in there तो हम लोग देखेंगे कि उसमें क्या होता है बता वो लो तो उसमें epidermal होगा यह ectoderm से बना होगा but in case of आपका जो निडा यह कैनोडा माटा है उनमें internal skeleton है endoskeleton है originating from mesoderm तो यह advanced feature है तो अब आपको एक question पूछेंगे लोग यह echinoderms तो radially symmetrical है फिर आप ने उनको vertebrates के पास क्यों रखा है cordates के पास तो आप क्या बोलेगे एक इसका नार्वा bilateral point number one is bilateral because आपको sequence में आना पड़ेगा because radial से हटाना पड़ेगा उसको that is bilateral तो लार्वा bilateral symmetry है तो क्यों echinoderm radial बन जाता है adult कि उनका habit जो है वो benthos है and sasile habit है not sasile sedentary actually तो in case of echinoderms हम लोग sedentary term use करेंगे sasile term use नहीं करेंगे sasile only c lily क्यों बोलो कि c lily fixed होता है बाकी सब मूब कर सकते हैं वो करते नहीं या slowly move clear next point is body plan body body plan जो है वो protostromus है actually पहले से उनको वहां से शुरू करना चाहिए body plan protostromus tube within a tube generally होता है but echinoderms क्या होते है deuterostromus tube within a tube point number two enterosylobe होता है okay point number three bilateral symmetry in larva and point number four mesodermally derived endoskeleton ठीक है endoskeleton पहली बार आया not cordis में yes इससे पहले सब exoskeleton हुआ करता है even पूराने बुक्स में जो ncrt ncd में exo ही लिखा हुआ है so these are all higher book contents इसलिए उन लोगने categorically लिखा है कि mesodermally derived internal skeleton okay so it is not exoskeleton चलिए तो this is in sharp contrast to the method of cell production in malas and other invertebrate groups in which minerals are deposited into extracellular protein matrix है कि नहीं तो वो एक्स बाहर है यह बाहर है that is okay मने दूसरो में nervous system is without a brain and with a circumoral ring and five five x radial nerves what has five x radial nerve multiples of five okay because आपका वो कितना है वो देखना पडेगा so इसलिए वो multiples of five radial nerve यहार आर में एक radial nerve होगा sense organs are poorly developed her sense organs poorly developed है sex is usually diocese gonads large and simple or multiple fertilization external development indirect through class specific free swimming larval forms इनका larval forms जो है वो free swimming larval forms है ठीक है इसमें हम लोग एक point लिख सकते हैं जगा तो है हमारे पास so we can write one point di plurula larva and bipinaria larva of starfish resembled the ternaryia larva of cat hemicodils so okay so earlier it was thought that starfish led towards the coordinates okay starfish का जो line है वो coordinate line के तरफ चलता है ऐसा पहले सोचा जाता था okay बट आज कल पता चला है कि जो जो टॉर्णेरी जो एक काइन डर्म है जो हमी कॉड़ेट है वो आपका क्या है वो एक non-credit है तो इसलिए यह थोड़ा गड़बर हो जा है ओके तो यह आपका अर्लियर थौट था okay regeneration of lost parts is a peculiarity and हम लोग क्या देखते हैं regeneration this is a morpholexis type in starfish तो starfish में क्या देखते हैं in most in most लिख देते हैं most what is morpholexis type regeneration बोलिये sir अगर एक हाट कर जाता है तेन यू can regenerate that lost part अपको वो तो lost part is kept in survival conditions then the complete organism can be formed from that lost part body will regenerate lost part and lost part can also regenerate body समझ माया तो इसलिए दोनों हो सकता है अगर मैं starfish के चार पांच टुकड़े कर दूँ तो पांच starfish हो जाएगा सपोज मैं starfish का central arm छोड के सारे arms को काट दूँ तो क्या होगा छह starfish हो जाएगा so means there is a very good rate of regeneration okay the body will regenerate the arms and arms can also make the body in starfish autotomy of arms is seen इसका मतलब क्या है वो अपने इच्छ से arms को फेक सकता है predator को क्यों ताकि वो बच सके in sea cucumbers evisceration is seen मतलब वो अपना viscera को फेक देता है digestive system okay क्यों कि वो उसको regenerate कर लेगा okay so since it can regenerate it can freeze कोई शाख चलिए उसके बाद exclusively मराएं अराइन at least 85 अकाइनोडम species are known to be toxic or venomous but few are deadly to humans एक एक अर्चिन है अगर आप गलती से भी उसके पर पैर रख दिये तो आप मर जाएंगे आप यूनिक फिचर्स यह हम जानते हैं तो यह आप एक बार देख लेना मैं बस एक सेकेंड के लिए स्क्रीन यहां रोक लेता हूं because we are we know these points तो I will not try to spend more time here आप लोग इसको बुक में जाके लिख ले तो these are things we have discussed यह एक पॉइंट है पेडिसिलारिया तो actually इन में क्या होता है एक पिंसर लाइक पेडिसिलारिया होते हैं वो बॉड़ी को क्लीन करने में मदद करते हैं सुनिए जब यह बेंथास है नीचे पड़े रहते हैं तो जिन्दगी भर का धूल इनके उपर गिरेगा न नहीं गिरेगा गिरेगा तो आप यह जो धूल गिरेगा फिर यह लोग सफाई कैसे करेंगे इसके लिए पेडिसिलारिया होते हैं ठीक है एंड दिस इस एंटरोसिलों यह तो आप जानते हैं चलिए तो यह देख रहे हो इस हाथ में लेकर रखा हुआ है यह हाथ में लेकर रखा हुआ है तो इसलिए तो सबसे पहला पॉइंट क्या है सबसे पहला पॉइंट है common name तो we are five classes यह आप याद रखेंगे अस्टेरोइड या मतलब starfish अस्टर का मतलब क्या होता है star ओके इसको मैं derive पर देता हूँ aster is equal to star ठीक है ओफियू रॉइडिया का मतलब क्या है ओफिस का मतलब होता है snakay snake snake ओके तो इसलिए इसका नाम क्या पढ़ गया ओफियू रॉइडिया ओके okay now a kindness का मतलब होता है archin okay a kindness is archin तो इसलिए इसको हम लोग क्या सी अर्चिन तो इसलिए उसका नाम है ओलो थूरियान जो है वो सी कुकुम्बर माने वो काकुडी जैसे दिखेगा और क्या इसलिए उसका नाम क्या पढ़ गया ओलो थूराइडिया पाइल सी कुकुम्बर नाम होलो थूरियान एक जूलोजीकल नेम है इसको हमें कैपिटल आई लिखना है उसका फराइना ब्रिटल स्टार बॉसकेट स्टार सर्पेंट स्टार इनका कॉमन नेम है सी अर्चिन्स सेंड डॉलर्स, हाट अर्चिंग, सी कुकुम्बर, यह सीलिली, डोंट भी सीलिली, आर्म्स, इसमें पेंटामेरस, नॉट मार्क तॉफ प्रॉम दी सेंट्रल डिस्क, अगर आप स्टार्फिश को देखेंगे, देख रहे हो, यह स्टार्फिश है, आप बता सकते हो, सेंट्र इसका मतलब यह स्नेग जैसे आर्म्स है इसलिए इसको ब्रिटल स्टार बोलाजाता है, अगर आप आर्म्स को डिस्टिंग्विश नहीं कर पाओगे, तो उसको क्या बोलेंगे, so that is called स्टार्फिश, देख रहे हो, आर्म्स को आप डिस्टिंग्विश नहीं कर पारे हो, य आर्म्स, इसको लिखना चाहिए, आर्म्स, not marked off from the central disc, मतलब आर्म्स को आप अलग से पहचान नहीं पा रहे हैं, इसमें क्या है, इसमें जो है, आर्म्स, अर्चिन्स क्या है, इसमें आर्म्स, अर्म्स आपसेंट, ट्राइड्या में प्रेजेंट, वोड़ी इज-म्स, ओके क्या है, उलॉत्फरोड्या में आर्म्स आपसेंट, इसमें एक और पॉइंट लिख लेते हैं, let us add one point here, इसमें जो है shape, shape एक point add कर ले, ठीक है, तो वो भी जानना जरूरी है, shape So shape कैसा है इनका, star life, okay, इनका जो shape है, वो star life है, इसका एक और नाम है, इसका एक और नाम है, sea pentagon, understand, इधर जो है, इसका shape क्या है, arms are snake life, okay, Arms are snake life, इसका क्या है, ये hemispherical, spherical coin shape, ये अलग-अलग उनका shape होता है, Hemispherical होगा, spherical होगा, या coin जैसा होगा, इसलिए उनको sand dollars बोला जाता है, समझे हो कि नहीं, sand dollar बोलने का मतलब क्या है, dollar जो coin है, वो coin जैसे दिखते हैं, इसलिए उनका नाम है sand dollar, Okay, इधर urchins लिखेंगे, and heart urchins, urchins, heart urchin, cake urchin, इसे बहुत सारा होता है, इसका shape क्या होता है, ऐसी cucumber का, cylindrical, Okay, ये cylindrical होगा, इसलिए इसका symmetry, bilateral होगा, ये क्या है, ये है plant life, comma, rooted, ओके, तो ये rooted होता है, इसका जड़ जो है, मिट्टी में धसा होता है, ambulacral groove, याद है ambulacral groove क्या है, जो होता है, उसको हम लोग ambulacral groove कहते हैं, ठीक है, तो इसलिए, इसमें क्या है, ये है present, इसको absent लिखना पड़ेगा, तो फूरा symbol, जो है, तो इसको absent लिखेंगे, तो इसमें ambulacral groove plus मने present, याद अखना, ओके, plus का मतलब होता है present, minus का मतलब होता है absent, इसमें भी absent, इसमें present but hidden, concealed का मतलब क्या होता है, छुपा हुआ, ओके, आपको दिखेगा नहीं, some very very rare, मैंने आपको सी कुकुम्बर का फोटो दिखा है कि नहीं, ये देखो सी कुकुम्बर है, इसमें दिख रहा है आपको arms, नहीं सर, तो बट गुरूब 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 नहीं दिख रहा है ना, पर किसी किसी में दिखेगा, तो हर किसी में नहीं दिखेगा, ओके, कोई शाक, कैसे दिखते हैं, क्या, पिनियूल्स, तो जो मैं दिखाऊंगा दिख जाएगा ना, आपने कालू को पुछा था कैसे दिखता है, बताओ, यह नहीं पुछा, आपने कालू नहीं जाए, जाओ, इसलिए आपका जो है, यह आपका हो गया, समझे रहो, यह सब इंपोर्टेंट पॉइंट्स है, इसलिए याद रखेंगे, चलिए, एड इसमें जो है, आपका क्या होगा, तो आपका जो क्राइन एडिया में, सी लिली में भी यह प्रेजेंट होता है, ओके, माउट, माउट का मतलब जो है, यह हर कुछ आपका क्या होगा, माउट एकी साइड होगा, that is oral side, ओके, सो इसलिए माउट हर समें oral side होगा, मतलब मीचे के तरफ, ओरल मतलब क्या है, towards ground, towards ground, okay, यह मिट्टी के तरफ होगा, towards ground, okay, तो सब का माउट सेम होगा, towards ground, towards ground, towards ground and towards ground, इन दोनों का font छोठा कर देते हैं, ओके, चलिए, तो यह अभी आपका towards ground होजाएगा, अनस, opposite होता है, आप जानते हो, तो इसलिए, अबोरल, तो आपका अनस, अबोरल होता है, starfish में, absent होता है, brittle star में, अबोरल, अबोरल, इनका oral होता है, क्यों बोलों? एक साइट तो मिट्टी में होगा, तो इसलिए दोनों ही एक साइट होंगे, माउथ एननस, दोनों ऊपर के तरफ होंगे, अब मिट्टी के तरफ होंगे, यह अचलिए तोवर्ज द ग्राव्ड नहीं होगा, यह तोवर्ज अप होगा, तोवर्ज क्या लिखेंगे, sky, क्यों बोलो तो, क्योंकि इसका माउथ दूसरा वाला साइट, मिट्टी में धासार होगा, नाव, सिमेट्री सब का रेडियल है, एक्सेप्ट सी कुकुम्बर, वो बाइलाट्रल है, क्यों बोलो, इसको आप बाइलाट्रल क्यों कह सकते हैं, उसका शेप देखकर, यह टोटल सिलिंडर नहीं होता है, अगर टोटल सिलिंडर होने से क्या होता है, बोलो, यह रेडियल हो जाता है, है कि नहीं, देखो, जैसे अब एक पूरा सिलिंडरिकल ककड़ी लेकर रखोगे, तो ठीक से रहेगा ना, नुडु नुडु होगा, बोलो, रोल करेगा ना, ठीक से रहेगा, अगर आपको ठीक से रखना है, तो नीचे से थोड़ा काटना पड़ेगा, तो उसी तरह से, तो इसलिए यह भी आपका टोटल सिलिंडरिकल ने, पेडिसिलारिया, हमने क्या डिसकस किया था, पेडिसिलारिया का मतलब क्या है, बोलो, जो क्लिनिंग और्गन, पेडिसिलारिया का मतलब हमने क्या डिसकस किया था, क्लीनिंग और्गन, ओके, तो समझ रहे हो की नहीं, तो जो क्लीनिंग और्गन्स है, तो इस और इसको पाता हो, इन सब में हम लोग क्या लिखेंगे, प्रेजेन्ट है आर्का इधर, absent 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 तीक है तो इसलिए present किस किस में होता है in case of starfish and sea arches बाकी सब में पेडिसलारिया absent होता है उसका एक कारण होता है बाकी सब move करते हैं and ये move नहीं करता है उतना ज्यादा move नहीं करता है तीक है and जो sea lily है आपका प्रिटल स्टार में अबोरल होगा अर चिंस में, इंटर्नल होगा, कुकुम्बर में, and absent होगा, किस में, सीलिली में, उसमें आपका मैंटर पुराइट नहीं होता है। यह अलमोस्ट सब में, युनि-सेक्सल होता है, डायोसियस, यह बहुत इंपॉडन्ट है, लार्वा, इस पे जरूर क्वेश्चिन आता है, तो लार्वा जो है, इसमें आप याद रखेंगे लार्वा, इसमें जो लार्वा आप देखेंगे, जो लार्वा है, आपका स्टार इसमें ये sequential larva याद रखना, पहले diplurula आएगा, फिर bipinaria आएगा, फिर drachyolaria आएगा, ये एक sequence में आता है, diplurula, फिर bipinaria, फिर drachyolaria, इसमें आता है pluteus larva, अफियो pluteus, इसमें भी pluteus larva, echinopluteus, इसमें auricularia larva, इसमें dolialaria larva, तो ये बहुत important है, याद रखना, तो इसलिए pluteus larva किसमें होता है, brittle star and आपका urchins, ओके, and auricularia होता है कुकुम्बर में, dolialaria होता है crinoids, respiration, अगेन हमने क्या discuss किया था, specific होता है ये, इसलिए आपको याद रखना पड़ेगा, in case of starfish, dermal branchiae, as well as due feet, in case of brittle stars, genital bursa, ये sex organ के पास एक bursa होगा, and respiration, peristomial gills, ठीक है, mouth के चारो और gills होगे, in sea cucumber, cloacal, respiratory tree, and sea lily में, tube, okay, now special point है, morpholexis type of regeneration, okay, and autotomy, ये बहुत important points है, इसमें special points, arms are totally marked off from central disc, आप arm को central disc को अलग-अलग पहचान सकते हैं, ये जो अगर echinoderms पे, 10 question आया है, पिछले 10 साल में, तो 7 बार Aristotle's lantern आया है, okay, तो Aristotle's lantern क्या है, ये दान्ध है, दान्ध, chewing apparatus of urchins, chewing apparatus of urchins, okay, तो इसलिए ये भी autotomy of arms करते हैं, when disturbed, इसमें क्या होता है, इसमें भी आपका evisceration होता है, तो ये evisceration autotomy दोनों होता है, in sea cucumbers, and lily में, इसमें भी autotomy होता है, plant life होता है, okay, so these are the concept, तो examples आजया ये, pentaseros, asterina, asterias, ये आपके book में दिया हुआ है, ofura, ofhyothricks, ये सब आपके brittle stars है, echinus आपको दिया है, sea urchin, okay, echinarchinus is heart urchin, and so on, kukumaria, ये सब sea cucumbers है, book में kukumaria दिया हुआ है, antedon neometra serilis, clear, so ये आपका zoological names है, अब आप देखिए, so these are asteroids, तो ये example starfishes का, ये कराल सिस्टम हमने discuss कर लिया है already, आप ये देख रहे हो, कितना सुंदर ट्यूपीट है, अब ये देखो, इसमें कितने arms है, गिनो, एक, दो, तीन, चर पांच, छे, साथ, आट, नो, दास, ग्यारा बरा, तेरा, तेरा है, अरांट पंदरा के अस-पास होगा, ये कट, कट आगे होंगे, अरक्या, so these are different types of starfishes, देख रहे हो, तो ये आपके अस्टेरोइडिया में आ जाएंगे, उसके बाद आता है, ओफ्यूरोइडिया, देख रहे हो, brittle stars, central disc अलग दीख रहा है, और उसके arms अलग दीख रहे हैं, देख रहे हो, so these are all different types of brittle stars, पाइन, उसके बाद आ जाईए, ये अर्चिन्स, और संद आलर, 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 संद आ यह आपका देखो को आइंस गिरे हुए हाट इस और संद डॉलर्स जो को जैसा है इसको संद डॉलर्स जोगते और अपर ये सब आपको अभी जानने का जरुत नहीं है बहीं आपको कितना पड़ोगे एक पराग्राफ दिया है तक चैटिमें तो हम कितना खेचेंगे बोलो चलिए अब आज ये अलग अलग टाइपस अफ और चीज दिखा है यह उसका स्टॉपरिशल वीव है देखरें कितने सारे ओसिकल्स यह जो काटे-काटे-काटे-काटे-काटे-काटे है ना यह सब और सिकल्स है और यह जो छोटा यह सब दिसल्रारे, जिसमकोत थ्री लिखाए सब ब्रावन को थिल्दnow चेँ ओने से प्रम टेखे जो बिल्दलार था मेरा स्ब्रम कार तोलार के xa देशा दिखता है इसी यह आपका C Cucumbers है देख रहे हो तो यह उसका Anatomy दिया हुआ है C Cucumbers का and these are all different types of C Cucumbers देख रहे हो की नहीं क्या यह रेडियल हो सकता है इधर रेको उसका माउच अलग सा है तो इसले यह देखो ग्रूब दिख रहा है Ambilical group तो यह टाइप of Ambilical group है okay so like that यह देखो पकड़ा हुआ एक डाइवर ने this is Cucumber fine आगया मजा तो यह है C lily don't be silly तो देख रहे हो बिलकुल plant-like है और यह जो कांटा कांटा देख रहे हो ना यह पिन्यूस दादा यह गुलो आछे पिन्यूस तो जो leaf-like structure है उनको पिन्यूस पोला जाता है fine so you are enjoying the photographs so whenever you go to eat honey while looking at the moon आप यह सब जरूर देखना Maldives में बहुत सुंदर लगता है Maldives and लक्षवदीप यह एंडमा निकोबर islands इंडिया में यह वाट हैवेन और जूलोगिस ओके आप यह जो है यह fossil निडारियन से हैं तो निडारिया का आमाब fossils है अमाब so they are all sea lilies देख रहे हो कि नहीं यह सब sea lily का fossil है देख रहे हो pinules दिख रहा है यह आपका mid shift है यह pinules है right so these are all आपका fossils of sea lily यहाँ देख रहे हो कितने सारे sea lily पड़े हुए है तो generally fossils में ज्यादा sea lily मिला हुआ है these are all sea lilies देख रहे हो and so on चलिए तो this is all about what so this is all about our echinoderms आगया मजदा so after echinoderms हम लोग चले जाते है generally किदर आपका total strength कितना है 4 कल एक कोई नया लड़का है ना आईश्मान साहू वो आया है कि नहीं आज तो अपना थोड़ा सुंदर मुकड़ा दिखाईए if you can switch on your video it will be glad yes ठीक है actually आपको tension लेने का जरूत नहीं है सारे वीडियो आपके Google में uploaded होते हैं तो आप उसमें जाकर जे जे शेर मार दोगे तो कोई ना कोई वीडियो दिखा देगा उसमें जाके में देख सकते हो अभी तो उतना टाइम है नहीं बट फिर भी लेट आओगे तो कुछ को फाल मेलेगा कि नहीं चलिए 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 ओके गोड़ बॉइए तो अब हम लोग क्या करेंगे कुछ डावट से तो पूछो औरना चलेंगे आगे आपने वहार पर आपने टैंडा चल्ड अब झाल इन अधर नहीं कि नहीं होता है तो आपने वहाँ पर आपने जालत लिखा हूं यहार रक्सवथ जल्दंवाजी में बरना पड़ता है ना इतना वक्त नहीं होता है वो मैं तर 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 में गड़बड होता है, चलिये, और वो लिए, विकॉस ये content बनना बहुत time लगता है, क्यूंकि I refer a lot of books, तो सारा content को verify करो, फिर जो देना है, सोच के तो, इसमें तोड़ा गड़बड होता है, चलिये, so if things are gone, तो now we will go to our next file, ओके, तो आब हम लोग चले जाएंगे, किदर, into, मैं एक बार, जो है, recording को stop करते हैं,